हेलो एबरिवन आपसे भी ट्यूड है आपका अपना यूट्यूब चैनल डॉक्टर संड्या लेक्शर्स पर तो जैसे कि यहां पर आप लोग देख रहे हैं कि मैंने डिसाइड किया है कि मैं अभी दस दिन में मई से लेके अगस्त की और आगे भी अगस्त से आगे भी जो भ और मन्त में आपका फोर डी गर्वा उसका मैं साथ दिन का ईक सेट बनाओंगा और उस एडिफी उसकी एपलोड पलोड कर दो है क्योंकि इसमें जो भी चीज मैंने बताया हो बहुत ही डिपली है तो अभी मैं इस वीडियो में बताने वाला हूं एक मई से लेके साथ में तक की पूरी कालिया तो बीना देरी के चलिए देखते हैं आज की इस वीडियो को सरव प्रत्र में लोग शुरू करेंगे महतपूर्ण दिवस यानिकी इंपोर्टेंट डेट के साथ तो मई में यहीं देखा जाए तो फर्स्ट मई से ही अंतराष्ट या मजदूर दिवस हर वर्स मनाया ज जाता है अब देखिए यहां पर इसी तरह से मैं दूंगा जैसे कि यह कुष्टन है और इसके सारे नोट्स यहां पर इसी सबसे में हर कुष्टन में दूंगा तो चलिए इसका नोट्स को देखते हैं तो यहां पर दिया हुआ यह दिवस स्रमिकों के आठ गंटे काम करने क आंदोलन की जीत के उपलक्ष में मनाया जाता है यह दुनिया भर में स्रमिकों के आर्थिक और समाजिक अधिकारों को प्राप्त करने किये गए बलिदान के प्रति स्रधान जली जो है अर्पित करता है अंतराश्टे मजदूर दिवस 2019 का बिशे था सस्टेनेबल पेंशन के खया है और कर्मिकारा दिना चरण कन्रड में अब इस तरह सें मउराठी में इस तरह सरे लैंग बजी करते है हुआ है जिसे कि तमील में और मल्यालम में भी दिया गया है कि दूसरा नमर में आप देख सकते हैं दो राज्य जिन्हों ने एक माई 2019 को शाठ्वा स्था अपना दिवस बनाया तो कौन-कौन सा था वो राज वो गुजरात और महराष्ट था अब इसके रिगार्दिंग नोट्स हैं वर्स 1960 में दो पस्चमी राज गुजरात और महराष्ट आज के ही दिन यानि कि एक मई के ही दिन पुरूबर्ती राज बंबे से बने थे और हर वर्स महराष्ट सरकार एक मई को महराष्ट दिवस के रुप्पे मनाया जाने के लिए सर किसरा नमर क्वेश्चन में दिया हुआ है दुन्या बर में 200 प्रेश स्वतांद्रता दिवस हर वर्स कब मनाया जाता है यह हैं तीन मई कि दो मई को कोई खास डेट नहीं है इसके रिगार्डिंग में यहां पर नोट्स दिया हुआ है बर्स 2019 का बीश है मेडिया फूर डेमोक्रसी जॉर्णालिजम एंग एलेक्संस इन टाइम ओफ डिस इंफॉर्मेशन है तो इसका आपको थीम जो है वह याद रखना हुआ है यह सारे डीपली पूछते हैं यू पीसी एस्टेट पीसी के एक्जाम में यह सांती और मेत्री प्रकरियाओं के समर्थन में मीडिया की छंता के साथ चुनवों में मीडिया के सामने आने वाली वर्तवान चुन्योंतियों पर चर्चा करता है तिसरा पॉइंट में दिया आरे हो इस वीडियो को देखने में या फिर समझने में इस वारे हो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करें कि क्या आपको प्रोब्लिम कि स्टेफ से आ रहे हैं मैं उसको इंप्रूब जरूर करूंगा अब देखिए क्वेस्टन के टाइप है और उसके यहां पर डिस्क लोग कर लाव के बारे में जा बढ़ाने का दिवा सबस्यंद इस से की उसुण वा जिस तरह से विश्व आस्थमा दिवस हर वर्ष मनाया जाता है कब मई के पहले मंगलवार को अब देखिए यहां पर आस्थमा रिलेक्टेड कुछ पॉइंट्स भी दिये हुए हैं आस्थमा फेपड़ों का एक जिर्ण रोग है जिसके कान सांस लेने में समस्या होती है अब तोर पर आस्थमा में खासी सीने में जेकन सांसफुलना जैसे लक्षन दिखाई देते हैं इस वर्ष विश्व आस्थमा दिवस का विश्व बिश्य जो था वह स्टॉप फॉर आस्थमा रहा है कि उन्हें से उन्ठान में में वर्शुलिना इस्पेंड में आजित पहली विश्वा आस्थमा वेठा केशन में 35 से अधिक देशों में पहला विश्वा आस्थमा दिवस मनाया गया कव 1998 में तो पांच क्वेस्चन्स आपके रिलेटेड थे एक से साथ माई वाला सेशन में व तो फर्ष्ट नमर में कर चोरों को पकड़ने और काले धन को कम करने के लिए डेटा आदान-प्रदान में सुवधा है तो माल एबुम सेबा कर निट्वर्क हैने कि जिसे जी एस्टी ने किस के साथ एक समझोता पर हस्ताक्षर किये तो यह था आईकर विभाग आप लोग याद रखेंगे कि कर रिलेटेड जो भी कुश्चन आता अक्सर वह एकर विभाग ही देखती है कर रिलेटेड जो भी काम ह होता है एकर विभाग देखते हैं इसके रिगार्डिंग में नोट्स हैं इस कदम में वार्षिक जी एस्टी जी एस्टे करता है गुड्स सर्विस टेक्स रिटर्ण की तुलना में आईकर रिटर्ण में वेवसायों द्वारा दर्ज जानकारी जो भी था उसको सत्यापित क करने की अनुमाती मिल जाती है अब दोनों पक्स्वचालित वस्थ और अनुरोद आधा डेटा का दान प्रदान के साधन पर फिसला करेंगे आईकर विभाग प्रमुख वित्य जानकारी साजा करेंगी जिसमें जी एस्टी एन के साथ आईकर रिटर्ण फाइलिंग की स्थ की पुर्वानों में विकास दरघट कर कितनी परसेंटेज पर आ गई थी यह था साथ दसंब्लव तीन प्रतिशत इसके रिगार्डिंग में कुछ नोट्स आपको यहां पर मिल जाएंगे तो यहां पर देखिए एजनसी इस एजनसी फिच ग्रूप एंग कंपनी को एजनस संकट की भविषवानी की थी एक और इंप्रोटन पॉइंट में बता दाना चाहूंगा कि जैसे कि आर्बिया के बहुत सारे गैडलाइन के अनकूल स्टेट में को भी साथ करो रूपया का जूर्माना जो था फाइन जो था लगाया गया था हाल ही में और उसी सब को मद्द नजर देखते हुए इसने बहुत सारे जूल की जिसके एगेंस्ट में कस्टमर को बहुत प्रोब्लेम हुई जैसे कि करना पड़ा उनको बहुत सारे कस्टमर्स के एकॉंट जो है वोल्ड हो गया था तो चलिए हम लोग और पॉइंट्स देखते हैं यहां पर दिया हुआ ह मार्च में स्ट्रीट में गोशना कि थिकुवा बचत खाते में एक लाक रुपे से अधिक जमाराशी और अभरड्राप्रेवा नवयदरीन सुधा पर अपनी ब्याजदर को महरति देखते में की रेपो रिट से लिंक करेगी है एक मई 2019 से प्रभावी है और बड़े SBA बच करना पर चलेगी इससे आर्विया की नितिगत दरों का बेंकिंग दरों में बहतर हस्तां तरंद करने में मदद मिलेगी आगे जो भी रूल आर्विया पारिद करेंगे लागों हो जाएगा नेक्स्ट कोईस्टन देशों के युबाओं को ससक्त बनाने के लिए बैंगलूर सब्सेदार लोक भारती एजुकेशन सोसाइटी के सहयोग से सुरू क्या गया है और एक ट्रस्ट है यह उत्कृष्टा केंद्र यानि की बीफसाइख खुद्रा यानि कि आई टी और आई टी एससी चेत्रों में अधिकारी की हिन युबाओं को प्रसिक्शन परदान आद में इसका विष्टार अन्य सहरों में क्या जाएगा क्विस्टन नमर्शिक्स माल इबम सेवाकर यानि कि जी एस्टी संगरा पिछले मैंने किस उच्छ तमस्तर पर पहुंच गया था तो यह था 1.13 लाख क्रोड़ रूपया नेक्स्ट है आर्विया ने विनियामक मान मेर्देश का पालन करने पर वेस्टर्न फाइनेंस सर्विसेज अमेरिका और मनीग्राम पेमेंट सिस्टम अमेरिका पर क्रम्सा यानि कि 29,66,969 और 10,11,653 रूपय का जुर्माना लगा है यह दोनों सर्विस पर और एक अन्य बयान में आर्विया ने कहा कि वोड़ा फॉन एम पेशा पर भी 3.05 करोड रूपय है और मोबाल पेमेंट्स जो कि था फोन पर या फिर प्रेवेट जो भी था जिसके जी आई टेकनोलोजी पर भी एक एक करोड़ रूपय का जुर्माना लगा गया तो यह सारे पॉइंट्स बहुत इंपोर्टेंट है आप लोग इसको रिवाइज भी जरूड करेंगे इसका रिलिटेट कुईस्टन्स भी आपको इसन में में जरूड बनाएंगे जैसे कि कुईस्टन में मार्केट मिलता करेंट अब देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट पॉइंट है मुख्य आर्थिक सलाकार जिन्हें 15 में वित आयो की सलाकार परिशद में इसके सदस के रूप में सामिल किया गया हुआ कौन थे तो यह थे कृष्ण मुर्ति सुब्रमन्ययन और इसका नोट है सुब्रमन्ययन परिशद के बारह में सदस्य हो जाएंगे और सलाकार परिशद के स्थापना आयोग की विचारत विशय जो कि था टी ओ आ परिश्दाज को सिक्या हस्तांतरण से समंधित मामलों में मदद करती है और अपनी सिफारिशों की गुनवत्ता पहुंच और प्रवर्तन में सुधार करती है नाइन है डिजिटल सदस्यता सुल्क मोडल पर काम करने वाले विपारियों के लिए आवर्ती भुकतान यानिके आटो पे सिवा कि लिए से शुरू हुई तो कौन सा ऐसा एप है तो वह था पीटियम आपने देखा होगा बहुत सारे इसा विपारियों के लिए पीटियम ज भुकतान की प्राप्त करने की अनमति देगा और उटो ईंस वह अं यह तन लोगों नियोजीत थे जो बिल हुगतान ज्याने कि सदस्यता सुल कि किराने पर सामान कि भी प्रवा सुल्क बुकतन आदी के लिए प्रवाइब करते हैं जैसे कि आप कोई चीज का बिजली का भी बिलू से कर सकते हैं बहुत सारा फंक्षन है पैडलली जो है पेटियम उसके अपडेट करते हैं आ रही है एक और बात मैं यहां पर बताना चाहूंगा कि हिंदी जो है अ सारे फोरेंड राइटर्स के हैं लगभग और यह सबके सब इंग्लिज मेडियम है तो यहां पर जैसे कि कोई पॉलिक्टिसियन पार्टी का नाम या पी दिया रहता जो कि सौथ इंडियन रिलेटेड हो तो उसमें थोड़ा प्रनॉंसियेशन में हमें प्रोब्लेम आती है तो सरदान जलिया हम लोग देखते हैं किन को कब दिया गया था किनका निधन कब हुआ और तो कुष्चन नमर वन से सुरू करते हैं यहां पर क्वेस्टन नमर वन में इथीयोपिया की पूर्व राष्ट पति जिनका जर्वनी में निधन हो गया था उनका नाम क्या था तो के अध्यक्स भी रहे थे जिसका नाम अब थोड़ा चेंज हो गया अब हो गया है औरोमा डेमोक्रेटिक पार्टी नेक्स्ट है कंणर रंग मंच के प्रख्यात कला का टीवी अभिन्ता जिनका बेंगलूरू में निधन हो गया वह कौन थे तो यह थे मास्टर हिरन्या मास् सिंग मूर्ती ने एक बच्चे के रूप में मंच पर अपने अभिनएकी शुरुवात की थी इनके बारे में दिया हुआ कुछ पॉइंट्स उन्होंने लांचा वतारा नाटक में मुख्य बोमे का निवाने का के बाद जो है प्रसिद्धी हासिल की मास्टर ने वर्ष 1984 में कनर्र राज्य पुरस्कार राजय उसब प्रसिस्ट वर्ष 1984 में फुभी बी वरनम्मा पुरसकार और ड्राम अकादमी पुर्षकार mix निव चंवर्षց में है द्धू अडवित्थी पुर्षकार यह ने प्राप्त किया तो यह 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 अवार्ड पूच सकते आपके जनरल एक्जाम में भी लेकिने इतनी डिटेल जो पॉइंट अमर वन और टुम है यह यूप एसी में ही कुछ ही जाती है अब थ्री में है ब्रिटिस अमेरिकी अभिनिता जिनका उत्री टेकसास इस्तित आवास पर निदन हो गया तो वह कौन थे वह थे पेटर मेहिव पेटर मेहिव को स्टार वर्स फिल्म स्रिंग खलाम स्टार वर्स की जो आती है स्रीज उसमें चुबक्का के करिदार में जाना जता है उन्होंने अपनी भूमिका से सन्यास लेने से पहले 1977 की मूल फिल्म में वर्स 2015 की दफॉर्स ऑवरकर्स तक अपनी सभी लाइब समाज से भी भी थे अब एक से साथ तारिक की जो है डेट उसी में हम लोग नई नियुक्तियां के भी बारे में देखेंगे तो क्विस्टन नमर वन में जापान के नए समराथ जो आपचारिक रूप से क्राइस सेथ मीं ठ्रोन पर बैठे वह कौन थे वह थे निरुहितो नरुहितो और टोक्यो के इंपेरियल पैलिस में आयोजित एक समारो में नरुहितो जापान के 126 में समराथ बने रेवडा नामक एक नया साहियुक्त जिसका अर्थ है आदेश और समानजस्य अब शुरू हो लेखिन यह गाराश्टी प्रतित कि रूप में कारे करता है एक रष्ट सब्सक्राइब इसके पास कोई यह विज्राज नेतिक सक्ति वह नहीं होती है अक्ट स्कौन तो 저 करने इस्राइल के नए प्रधानमंतिक रूप में किसने सफ़त ले तो यह थी बेंजामिन नितन्याहू इसके रिगार्डिंग नोट्स हैं कि नितन्याहू की लिकुड पार्टी लिकुड पार्टी ने चुनाव में पूर्बस सेन्य प्रमुख बेनी गेजेट के नेत्वेत में उ और उसके समान ही यह पॉइंटी सीट जीती थी बेंजामिन यानिकी बीवी नितन्याहू का जन्म 1909 में तेल अवीब में हुआ था क्वेस्टन नमर थी वरिस्ट आई-एस अधिकारी जिन है लोगपाल कारेकाल में विशिस कारी अधिकारी ओएस दे नियुक्त किया गया वह कौन थी तो थी दिलिप कुमार अब इसकी दिकार्डिम भी नोट्स है यह संभवता लोगपाल में किसी नोकरसा की पहली अधिकारी नियुक्ती है पूच सकता यह कुश्चन बरतमा में स्रीकुमार राष्ट मानवा अधिकार आयोग के संयुक्त सची भी है और राष्टपती रामनात को बिंद ने नयमूर्ती पिनाकी चंद्रगोश की लोगपाल जो कि 23 मार्च को थी कि अध्यक्षपद की सपत दिलाई थी इस चीज का सपत दिलाता है नेक्स राष्टिय स्वक्षब वायुकारिय करने लागू करने के लिए केंद्र पार्यावरन मनतर episode है समिती का प्रमुख कौन होगा सचीव केंLE पार्यावरन मनतर यह इसके रिगार्डिंग यह देखा जाएगा अब नेक्स्ट है क्वेस्टन नमर फाइब अमेरिकी वायू सेना के जनरल जिन्होंने उन्तिस देशों की नाटो सेने गट बंदन के सिर्ष सेने अधिकारे करूप में सपत कराने और कौन थे वह थे टोड डी वाल्टर्स इनके रिगार्डिंग नोट है पूर्व फैलट वा प्रिम एलाइड कमांडर यूरूप बनाए गया वह यूरूप में अमेरिकी सेनों में कमांडर भी होंगे यहां पर एक भी पॉइंट मैं नहीं छोड़ा हूं जैसे का आपको लगा होगा कि प्रिवेस कोस्टन नमर फूर में इसके रिगार्डिंग में कुछ तो इंपोट कि भी करें प्वेस्टन नमर शिक्स न्याय मोटी स्रीपती रविंदर भट ने किस नयालाए कि 36 मुख्य नयदेश के रूप में सपत ग्राण की तो राजस्थान उच्छ नयाले नयमूर्ती भट को राजेपाल कल्यान सिंग ने जैपूर के राजभवन में आविजित एक टिर में सवर्ट दिलाई समारों में सपत पर तो से आधम की इसिएक सेट का जो शोता है रश्रपती की तरह पावरफूल में तो अभी हम लोग नहीं देखेंगे दारा 370 के भी बारे में हम लोग जानेंगे जो की अलग वीडियो है वेस्टन नमर सेवेन पेटियम अध्यक्ष जिन्होंने कंपनी छोड़ दी तो वह थे भूशन पाटी पाटील का बाहर निकलना हाल के समय में कंपनी की सबसे बरिष्ट मार्ग दर्शकों में से एक का सामि हुए थे चलिए आगे देखते पीटियम के स्थापना अगस्त दोजारों दस में नुएडाम इसके संस्थापक विजय से खर्शरमा द्वारा दू मिलियन अमेरिकी डॉलर के प्रामिश के साथ की गई थी उचा जा सकता है आप लोग से इसके संस्थापक का नहां विजय स पते डॉक्टर रजा वाकीर वह तारीक वजाबा की जगा लेंगे इन से पहले उनके पद से खटा दिया गया था था तरीक वजाबा को पद से खटा दिया गया था कि उसी के रिगार्डिंग कुछ और नोट से बरतमान में डॉक्टर रजा वकिर्ज हुआ हावर्ड और वर्कले उनिवर्सिटी ऑफ कैलिफॉर्णिया के पूर्व छात्रा चुके हैं वह अभी आई-एम-एफ में मिसर के बरिष्ट आबासी प्रतिनद्री के रूप में सेव कि बी-एसी देखे इस्टोक एक्सेंज बहुत सारे टाइप के जीशिकी बी-एसी है निफ्टी-फिप्टी इसी तरह से है तो बंबे स्टोक एक्सेंज की पहली सोतंत महिला निदेस्ट किन्हीं निव्त क्या गया था हुआ है एम जैसरी व्यास फिमेल है इसके रिगार्डिंग पॉइंट से हुआ एक योगी चार्टरे कॉंटेंट है यह सब छेत में चार्टरे कॉंटेंट से ही मतलब की लिया जाता इंप्लोई को अब जैसरी व्यास बर्स 1986 से स्री महिला सेवा सहकारी बेंक और साथ में एहमदाबाद की प्रवंधक निदेसक की रूप में कारे रख थे उन्होंने बर्स 2001 में सेवा बैंक में वीते साथ शर्ता कारेकर मसुवारम में एक वहत पूर्ण भूमिका भी निभाई थी तेरह में बर्स तेरह में कंपनी अधिनियम ने कुछ निश्चित्र नहीं की कंपनियों को बोर्ड में कम से कम एक महिला होना आनेवारे कर दिया था उसके बाद इनको लिया गया था जिनका नाम है एक चरी प्रेक्टीस भी करते रहेंगे फृरी टाइम में घर पे जब भी हो तो इसके रिलेक्टर आपको कुछ नच्छेट का प्रेक्टिस बनाते रहेंगे इसके रिकार्डिंग मैं क।ॉपलो रहेंगे वह सारे सबके एंसर भी वहापे मिल जाएंगे आपको अब कुछ इंपोर्टेंट न्यूज जो है अपने इंडिया रिलेटेड भारत रिलेटेड वह देख लेते हैं तो एक में तिंद्र सरकार ने राजी के परिवान विभाकों से सभी बैटरी चालित वहानों या मतकाल प्रवाब से किस रन्ग की नमर-व्यृ लगाने को कहें है तो आप लोग को याद रखें हर रंग करने वह नीसिरलट कलर होता है यानि कि नेटर में पूदी के पत्तिक होता है इसलिए सब्सक्राइब याद रखेंगे अगस्त अठारे में सभी बैटरी चालिक एलेक्ट्रिक वहान के लिए नहीं नमर प्रेट पेस की थी पहले इसे नमर प्रेट का जरूरत नहीं होता था यह कि इक अदिक अधिक अलेक्ट्रिक मोटर चला आजाता है तो इसमें जो भी काम होता जो वह इलेक्ट्रिक अधिक उता हैं तो आगे हैं तो उससे रक्षा से सिप्यार्ड का नाम आपको बताना है तो वह था गार्डन रिच सीप बिल्डर सेंट इंजिनियर्स इसके रियार्डिंग में नोट से पहला जहाज अनुबंदन से 42 मेनों का अंदर रगत यानि की कि 2022 तक प्रदान किया जाएगा और एस डवलू एस डवलू सी एक अल्गोरिधम जो दूस्मन की पंडूवी से मिलने वाले संक्रत को समुद्र तल में चलने वाली पंडूवी से अलग करता है यह सहित परिक्रिस्तिक सोनार से लेस है यह एक अल्गोरिधम है जो की कम समय में बिसफोट है तो तीज चलने की छमता भी होगी यानिकी टर्वो इंजिंग लगाए जाएगा इसके बाद जी एड़ एस सी को अप्रेल दोजार शबिस तक डिलेवरी पूरा करते हुए प्रती बर्स दो और एस डवलू सी बितरित करने का जो है वादा क्या गया ह है इसी मतलब की सी प्यार्ड की ओर से बढ़ते हैं नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेस्टन नमर थ्री स्टॉक्वम इंटरनेशनल पीस रिशर्च इंस्टीट ऐसाई प्यार आई कि एक नविंतम रिपोर्ट के नुसार वर्स 2018 में दुनिया का सरवाधिक से ने खर्चा करने वाल स्टॉक्वम इंटरनेशनल पीस रिशर्च इंस्टीट स्वीडिन में इस्तित एक अंतराष्ट संस्थान है जो संघर्ष आयूद हथियार नेंत्रन और निसस्त्रिकर्ण में अनुसंदान के समर्पित हैं सब देशों के लिए नेक्स्ट है उपराष्टपती एम बेंकर या नेडू ने किसकी साथ सो पचासमी जेंते एक उपलक्ष में एक डाक्टे कट जारे किया तो वो थी स्री वेधान्त देशिकन नेडूक अनुसार पाथे पुस्तकों को स्री वेधान्त देशिकन जेसे महान संत और अध्यात्मिक प्रतिरूपों के जीवन पर प्रकास्ट डालना चाहे और वेधान्त देशिकन एक स्री वेष्णव गुरू या दार्शनिक और रमानुज के बाद के काल में वेष्णव वाद के सबसे निस्टावान समर्थकों में से एक थे यह संत जो थे निका नाम था क्या स्री वेधान्त देशिकन वह एक कभी भक्त दार्शनिक और प्रधान सिख्छक भी थे पुलवामा में वारत फाइबर की सुरुवात के साथ ऑप्टिकल फाइबर आधारे तहाए स्पिट ब्रोड बेंड्स होगा शुरू करने वाला पहरा अप्टेटर कौन था तो वह था भी एसनल तो ऑप्टिकल फाइबर जो होता है मेडिकल के च्छेत में बहुत सारे अंडोस्कोप लेरिंगोस्कोप में इसका यूज किया जाता है इस विशिस्ट राजस्वे हिस्सेदारी मोडल के तहती है कस्मीर घांटी में सुरू होने वाले पहली कि एफ्टी टी एच यानिकी फाइबर टू दे होम सेवा है बी एसनल एक सो साथ अधिक दूर संचार जीलों में साथ सो सततर से लिए के मासिक सुल के साथ एफ्टी टी एच सेवा प्रदान करता है जिनकी निवन्तम गती दो मेगावट प्रतिसेकंड है कि नेक्स्ट है भारतिय नौ सेना के प्रोजेक्ट सेवेंटी फाइब की चोथी स्टिल्थ स्कॉर्पियों स्रेनी का पंडूवी जो था जिसका नाम वेला था वह कहां की गई तो हम मुंबई महाराष्ट में कि पंडूवियों का निर्मान माजगहुंद्युक लीमिटेड में किया जा रहा है जिसने मुक्ः सहही होगी मेशर्ज नेवल गूरुफ फ्रांस है साई मेशर्डूबी वेला नामत एक पूर्व की की पंडूवी का findings बेच नम youngest तदक कालिनी वेला से रही के प्रमुक पं 31 अगस्तु 1973 को भारतिया नौसेना सेवा में सामिल किया गया और यह 37 वर्सों तक सेवा में रहा था नेक्स्ट है कुश्टन नमर सेवन भारत सरकाइन महत्मा गांधी की 150 वी जनतेक उपलक्ष में अब सिस्टों संपन्नता यानि कि वेस्ट वेल्थ प्रदुग की है तो उत्प्रिष्टा के अंदर संस्थापित करने के लिए किस आयाइटी के साथ एक समझ होता गया पनप्रहस्ताक्षर किये गए तो वह थे आयाइटी दिल्ली इसके रिगार्डिंग में कुश नोट्स है यह चार्जेधारी हित ध प्रभावी यानि रेसाइक्लिंग या पुना उप्योग संसाधित प्रतिलाव के लिए सेमिकित द्रिष्टी कोन के उप्योगे तो प्रभावी मंच प्रदान करेंगी राजपूत स्रीनी का विद्वन्शक पूत जिसे विशाखा पत्नम इस्तित नौ सिना डवक्यार्ड में आविजित एक अपचारिक समारों में मुक्त क्याया तो वह कौन थे तो वह था आइनेस रंजित समारों में कमिशन कुरू के 16 अधिकारियों और सो नाभिकों और 23 भूतपुर्व कमांडिंग ऑफिसरों ने भाग लिया था 15 सेप्टेंबर 1913 को पूर्भ यू एसस आर में कैप्टन विश्णू भगत द्वारा देखे यह जितने भी सारे एवरिवेशन है इसको आप वर्ष तक राष्ट के लिए उत्री स्वाब प्रदान के थी क्वेस्टन में मुंबई इस्ति चंजय गांदीर राष्ट उद्यान में अन्तिम बंदी सफेद बाग जिसकी एज जो था अठारा था उसमें मिर्तु वह तो उसका नाम आपको बताना है तो उसका नाम था बाजी राओ नोट वह पिछले चार बरसों से बाएं कंदे पर मतलब की एक गठिया था उसके बाएं कंदे पर गंभीर रूप से वह गठिया जो था फैल गया था करन के रूप में ब्रधा अवस्था के साथ कई अंगों का भी फलता है भी बताए गई थी इंजेंडर हुमें के केस में भी देखा जाए तो गठियां जो होता है वह इंटर्नल और योदी फेल्यूर होने लगे तो यह सब चीज होता है से और आजकल के समय में देखा जाए तो यह है मतलब कि प्री मैचूर्ड जो यूथ है उनको भी होता जा रहा है यानि कि एज से पहले कमेज में भी कुष्टिन नमर्टिन भारत में लाखों सम्मद्रित उप्भाउगतां और बेवसाय को एक परिक्रिष्ट ग्रहक अनुब प्रधान करने के लिए बोड़ा फ हाइब्रिट क्लॉड अधर डिजिटल प्रेटफॉन प्रधान करें देखें क्लॉड इस्टोरेज जो होता या ओनलाइन इस्टोरेज होता है जैसे कि आपके फून में इंटरनेट सेवा रहेगी हाइए स्पीड इंटरनेट से बाद आप कोई भी फाइल को आउनलाइन जो पॉइंट है इसी में नया नया अव संचारन प्लेटफॉर्म वीडियो इस्टेमिंग और डिजिटल कोमर्स की बढ़ती खपत से संचालिक डेटा उप्योग की कई गुणा ब्रधी में बादाओं को दूर करने में मदद भी मिलेगा अब इस सेवेंडेज के अंतर गत पूरे वेड की मौस्ट इंपोर्टन इविएंट्स को भी हम लोग ध्यान दे देते हैं मैमार को हथियाद बेचने पर लगे प्रतिबंद को किस ने विस्तारित किया था यूरोपीय संग ये यू संजुक्तरष्ट संग द्वारा दुनिया के सब से सताय गई लोगों के सब्सक्राइब करने के लिए उत्री मैमार के एक सेंग करवाई से भाग गए जहां सताय गए तीन लाख मुस्लिम अलपसक्यों पहले से ही सिवीर में थे कि कुश्टिन नमर्टू वर्ष दूहजार सत्राइस अठादे के भारत में तीस्ता सबसे बड़ा बीजेसी प्रत्यक्ष निवेसक राष्ट कौन सा है जिसका पूरे छेत्र में निवेसक लगभग दो दसमलब 6-7 बिलियन अमरीकी डॉलर तो वह है निदरलेंड इसके रि स्थान था वारता का उदेश भारत और निदरलेंड के वीच तेज तक्निकी परिवर्तनों के समय में वेपार साजितारिय को मजबूत करना था नेक्स्ट क्वेस्टन भानत प्रांस सन्युक नव सेनिक अभ्यास का पहला बाग जो गोवा तक पर शुरू हुआ वह कौन सा तो यह अभ्यास था वरून 9.1 अब इसका नोट से है अभ्यास दो चरणों में आउजित क्या जा रहा है और गोवा में होने वाले हाइवर चरण में क्रोस विजिट पेसेवर संबाल और चर्चा तथा खेल प्रतिस्परदाएं भी सामिल होगी वरून 9.2 यह अभ्यास का दूसरा भाग है जो कि इसी महिने के अंत में जीबूती में आउजित होगा पार्यावरन एबम जलबायू आपातकाल घोसित करने वाले पहली राष्टे सरकार कहां के थे तो यूके के थे यह निड़नाई जलबायू परिवरतन से निपटने की अतिया बसकता की भावनाओ को दरसाता है और एक्स्टिंशन रेविलियन कारेकरता समुह द्वारा ग्यारा दिनों की विरोध प्रदसन हाल की सब्ता में सेंट्रल लंदन में बड़े विद्वान परिदा किये गए और जलबायू आपातकाल की कोई एक परिवासा नहीं है लेकिन कई अस्थानिया छेत प्रकने में उसको मिलती है थोड़ी सी डीपली है यह है स्रीज वन लाइनर से लिखने यह यूप्यसी और स्टेट के लिए बहुत ही है आप कोई भी स्टेट में हो कहीं से भी हो अपने इंडिया के भारत के किसी भी कोने से हो और आप यह इस स्रीज को देख जाते हैं पढ अंटरनेट कंपनी द्वारा वीट पुशित एक जापनी एरोएस्पेस स्टार्ट अप ने किस मानवर ही छोटे से रोकेट को सफलता पर वकल लूंच क्या उसका नाम था मोमो थ्री इसके रिगार्डिंग नोट है जापानी एरोएस्पेस स्टार्ट अप इंटर स्टेलर टेकनोलोजी अनुसार इसका दस मीटर हैने के 32 फूट का छोटा जाच परसांत महासागर में गिरने से पहले लगभग सौ किलोमेटर हैने के साथ मिल्क उचया पर पहुंच गया यह सफल उड़ान लगभग दस मिनट तक चली और बर्स 2017 और अठार्ट में इस कंपनी तो जो कि भारती अंत्रिक्ष अनुसंधान संगठं के उनसार भारत का दूसरा चंद्रियान कब प्रचिक छेपित किया जाएगा तो इसका डेट है नौ से 16 जुलाई के बीच पहले से ही जो हता है निरधारित रहता है चंद्रियान टू का लेंडर 16 सेप्टेमबर को चंद चंद्रियान टू में इसके तिन मोडिल होंगे एक और विटर विक्रम नाम का एक लेंडर और प्रग्यान नाम का एक रूबोर चंद्रियान टू को भारत के सबसे सकतिसाली रोकेट यानि की जी एसल्वी मार्क थरी का उप्योग करके लॉंच किया जाएगा जन्शेबाट सिए इगोवर्णनेंस सर्विसेज इंडिया लिमीटेड ने किस अभियान को अभियान का नाम पूछा जा रहा है को संपन्ण बनाने के लिए भारती प्रद्युर्वरिक संस्थान यानि के आई टी कानपूर के साथ समझ होता किया तो अनत भारत अभियान के रिगार्डिंग को गुद्ध लेंगे और उन्हें CSC के माध्यम से सभी नागरी टेनर से वाएं प्रदान करेगी उनत भारत अभियान ग्रमिन भारत में सतत विकास तेजी लाने हैं तो समाधान खुजने के लिए मानव संसाधन विकास मंत्राले के पहल है इससे में होता क्या है कि बड़े- इन्फरमेंशन गोबर्मेंट को भीचते हैं सेंटल गोबर्मेंट को और इस से विलेज को बहुत सारी बेनिफिट्स मिलती हैं बहुत सारी सुखधाओं का लाव मिलता है अब हम लोग देखते हैं सम्मान एवं पूरसकार मई में ही वह एक से साथ तारीक तक जो गई है तो कि डेक्टर सेठी भारत के सबसे प्रतिष्ठीत हिर्दय समंदिश्रजन और मानवता वादी भी थे मंठी स्थित रामकृष्न मठ और रामकृष्न मिशन के महासाचीव स्वामी सुविरानन जी महाराज इस अवसर्प मुख्य अथिति के रूप में सामिल हुए और अध्यक्ष का नाम आपको बताना है तो यह हैं एस किरनकुमार किरनकुमार भारत फ्रांस अंतरिक्ष सहयोग में उनके युगदान के लिए सम्मानित हुए थे और कुमार वर्ष्ट 2015-18 तक भारती अंतरिक्ष अनुसंधान यानि इस रों के अध्यक्ष भी थे और बरतमा क्रिकेट क्लब MCC के पहली गयर बिर्टिस अध्यक्ष की रूप में न्युक्त त्रिलंका के पुरु बलेवाज का नाम आपको बताता बताना है तो वह थे कुमार संगकारा और उनके रिगार्डिंग नोट है वह एक अक्टूबर उनीस को अपने एक वर्ष कारेकाल का सब्सक्राप्त है यह खेल के नियम जो हता है उसका संगत्षक है और नेक्स्ट क्वेस्टन है तीन दिवस्य राजी अभिषिक समारों के मुख्या कर सक उनके सिंहहसन पर बैठने की दो बर्स बाद सोने की परतों वाला मुकुत पहनने वाला थाइलिंड के राजा कौन थे और जिन्होंने लगातार 130 गंटे 15 मिनट यान 2011 में परफॉर्मेंस किया था और नेपाल के प्रथान मंत्री केपी सलमा उली ने विवती बंदना नेपाल को यह उपलब्दी हासिल करने के लिए समानित किया गया था यहां पर सबसे बड़ी बात आपको देखने को यह मिल ज सकता है और उस कार kaal में जो थे उस वहां के प्रधानमंत्री उसका नाम पूछा जा सकता है तक तो कि में वर आप उसने सब्सकार सब्सक्राइए अर्षर मोर फॉर्डव करेंगा लगान निहें अब राजदानी और यहां नेविवती बंदने द्रॉनाल टरंप ने प्रिजिडेंशियल मेडल ओफ फ्रीडम किसे प्रदान किया तो उनका नाम था टैगर वुड्स इसके रिगार्डिन नोट से वुड्स ऐसे चौव थे और सबसे यूबा गुल्फ के लाड़ी है जिने सरवच अमरीकी नागरिक पुरुसकार प्रदान किया गया है वुड्स ने पिछले महिने मास्टर्स टूनामिंट जीता जो कि 2008 के अमरीकी उपेन के बाद उनका पहला बड़ा खिताब था जिसमें उन्होंने व्यक्तिगर्थ समस्याओं पर साडिक चोटों से उभरती हुए सांदर वपसी की थी क्वेस्चन नमरी से में लेटेनेंट जनरल यहने की सेवान इवरित हो चुके हैं जेक फर्ज रैफल जेएफार जैकब को एम्मुनिशन हील इस्थित वाल ओफ अनर पर पर पतिका से किस ने समानित कया तो वह कंटरे का नाम था इसराहिल इसके रिगार्डिंग भी नोट स लेटिनेंट जनरल जे एफ आर जैकोब ने 1971 में बंगलादेश स्वतनता संग्राम के बाद धाका में पाकिस्तानिक सेनेकों के इत्यासिक आत्मसामारपट पर बारता भी की थी एमुनिशन हिल इस्थित वाल ओफ ओनर उन यहुदी सेनिकों के बीरता और साहस को सरदांजली अर्पित करती है जो अपनी देश की रक्षा में बहादूरी वफादारी प्रतिवद्धा के मुल्यों को कार्यावयन और एक मिशन के प्रतिसमरपन नेतरितर हसनात्मत सोहर्द और जीवन की सुचिता है दू लड़े थे अब है स्पोर्ट रिलेटेट कुछ इवेंट्स तो क्वेस्चन नमर वन में दिल्ली गुल्फ क्लब में आयवजित वार्षिक भारत गुल्फ उद्योग संग यानि की जी आई ए प्रशकार के चोथे संस्क्रण में आउट तो यह थे गगन जीत भुलर भुलर एक यूरोपिया टूर प्रतियोविता दोहजार अठार फीजी इंटरनेशनल जीते और टूर में नौ केरियर जीत हासिल करके एस याई टूर पर सब से युवा गुल्फर भी बन गया जी आए पुरिसकार दक्षिन एसिया के सबसे इसने 2019 फूटबलर अपते इयर चुना गया उनका नाम क्या था उनका नाम था रहीम स्टर्लिंग विजयता का चैन फूटबल राइटर्स एसोसियेशन की सदेशियों के बीच एक भूट द्वारा किया जाता है जिसमें इंगलेंड के लेवर चार सो फूटबल पत्रकार सा सब्सक्राइब का नेक्स्ट पूट है पेरिस मंचेस्टर सिटी यानिकी इंगलेंड फॉर्वर्ड ने 11 वोट हांसिल करके विवियन मैडेमा जो कि था अर्सेनल और नेदरलेंड स्ट्राइकर टीम का नाम के केबल एक बोट से हराकर महलाओं का पुरुषकार जीता नेक्स जितने वाली चोथे खिलाडी निक राफिल नडाल कई निसी कुर्ज और फर्नांडो वाडरासको के बाद बने वर्सुलिना ओपन 2019 स्पेन के केटो निया इस्थित वर्सुलिना में व्रियल क्लब डे टेनिस वर्सुलिना में आईजित हुआ नेक्स्ट क्विस्टन है प्रिस्टन नमर्फूर हें सायर में सामिल होने वाले भारत के पहले खिलाड़े कौन थी तो आजिंग क्या रहने नोट रहने दक्षिन अप्रिका के बल्ले वाज एडन मारकम की जगाह लेंगे वहां मई जून और जुलाई के महिने के दोरान कॉ वीजा मिलने के अधिन में जो कि है वीजा का जब तक की रहता है डेट एक्सपारी डेट हैंप सायर कौंटी क्रिकेट कलव यानिकी 1863 में स्थापित हुई थी यह इंग्लेंड और वेल्स के घालेलों क्रिकेट के अंदर 18 पर्थम स्रेनी स्रेनी कौंटी क्लबों में से एक नमर फाइव भारतिय फूटवर्ल टीम के नए तकनिकी निदेशक के रूप में नियुक्त रोमानिया के खिलाड़ी कौन थे तो उसका नाम था इसाक दोरू इसाक अंतरीम तकनिकी निदेशक सेवियो मेडिरा का जगह लेंगे इसाक को इस पद के लिए आविदन करने वा एक्सपरियेंस रखते हैं 29 इस का इनके पास एक्सपरियेंस है आई पीयल 2019 में हैट्रिक लगाने वाले राजस्थान रोयल्स के लेग स्पिनर का नाम क्या है उनका नाम है स्रियस गोपाल उन्होंने बैंगलूर के विराट कोहली एवी डिविलियर्स और मार्क सेस्टेनेस को आउट करके यहां उपलवदी हासिल की गोपाल के हैट्रिक आई पीयल के इथियास में हैट्रिक दर्ज करने वाले गेंदवाज की 19 है क्रिकेट में एक हैट्रिक तब होती है जब कोई गेंदवाज तीन बल्ले बाजाओं को लगातार गेंदों पर आउट कर देता है आई पीयल लीग में सरभाधिक तीन बार हैट्रिक लगाने का रिकोर्ड भारते लेगे स्पिनर अमित मिस्रा के नाम दर्जय को नाम में याद रख लेंगे आप लोगिंगा नेक्स्ट है क्वेस्टन नमर सेवेन गुलाबी से अर जैपूर आठमी एशेय युवा महिला हैंडवल चेंपियंशिप की मेंजमानी कब करेगा तो इसका डेट है 21-37 अगस्त 2019 तक इसके रिलेटर भी नोट है पिसला संस्क्रण वर्ष 17 में इंडोनेसिया के जकार्ता में दने आएज़ित क्या गये था और अफिवा युवा हैंडवल चैंपियंशिप इसे हैंडवल महासंग के संदों में आधान में आएजित एस्या क्यूवा महिला रष्ट हैंडबल टीम की अधिकारी प्रत्यूगीता है है यह वर्ष में हर दू बर्रस में आएज़ित होती ह मतलब कि टू एर्स में एक वारा है उजित होती है क्वेस्टिन नमर एट वर्सोलिना क्लब के दिगज खिलाडी जिन्होंने मौजूदा सतर के अंत में पेशेवर फुटवल सन्यास लेने की घुशना कि उनका नाम क्या तो उनका नाम था जावी हारनाडेज थर्टी नाइन एर्स के यह हैं तो जावी ने इस्पिन को वर्स दोजार दस में विश्टो कप और आठ तथा वारा में यूरोपे चेंपियंशिप जितने में मदद की थी उन्होंने वर्सोलिना के और से देकौर्ट साथ सो सडशट मेंज खिलें और कलब को 25 खिताबी जितन सब्सक्रामेंट के पैसाथ किलोग्राम फिर स्टैल में स्वरंद पदक जीतने वाले पहले भारतिया बन गए तो इसका नाम था कपी प्लेस है उन्होंने रूस के क्वार्टर रसाडीन को हराय था और इससे पहले बदरंग पुनिया ने पिछले सब्ता चीन के सियान में आ लड़ना है यह पूर्व के डेट विस्व चेंपियन और दो बार एंसी एए चेंपियन जो कि यानी द्याक मेहुलियस से उनके एगेंस्ट मेंन को मुकाबला करना है क्वेस्टन नमर्ट टेन मालेसिया के कौलालामपूर में अपने स्वेस्ट के खिताब जितने वाले सिर् आपके एक्जाम में इसका रिलेटेट भी तीन पॉइंट्स है सोरभ घुसाल ने लियो और चुनमिंग जो कि होंकों के थे उनको एगारो नो एगारो दू एगारा आट सेरा कर पुरुष एकल खिता था जो सना चिन्दपानी महलाओं की फुनलस परदा में सिर्ष वर्यता प्राप्त इनी और हंकों को एगारा पांच छो एगारा एगारा आट एगारा चो सेरा कर अपना खिताब बरकरार रखा गोसाल जो बिस्वर रेंकिंग कर सिर्ष दस में पहुंचने वाले पहले भारते पुरुष खिलाड़ी बने थे पिछले संस्क्रम संस्क्रम के अंतीम वाले में भाज लेते में उसके लिए दाविदारी क clusters करने का फइसल्हा किसले लिया तो है भारतिया टेवल महासंग इसके रिगारंडिंग नोट है सनिल सिठी और मदूरिका पाटकर है तो आसा करता हूं कि आप सभी को वीडियो अच्छा लगा हो यह स्रीज आपको कैसा लगा आप लोग कॉमेंट करके जरूर कॉमेंट बोक्स में बताएं यदि आप लोग को अच्छा लगा होगा तो मैं और वीडियो बनाओगा यदि लेकिन आप लोग को करेंट अफिर से आगे चलके जीके बन जाते हैं यहीं आपको अभी से धियान रखेंगे आप लोग रिभाइज करेंगे सिर्फ दो बार ज्यादा ने सिर्फ एक से दो बार बना लेते हैं तो सारे कुएस्टन अपके दिमाग में पर्मानिंट रूप स पर्मानिंट मेंवरी में चली जाएंगे तो आपको यह स्रीज कैसा लगा आप लोग कोमेंट बॉक्स में जरूर कोमेंट करेंगे आपसे मिलेंगे अगली वीडियो में जो कहोगी इस से आगे की तब तक के लिए जहें जय भारत आशा करता हूं कि आप सभी को हमारे वीड चैनल को सब्सक्राइब करें और लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए प्रेस करें बेल आइकोन को ताकि नूटिफिकेशन आपके फंपी जल्ग करें